नमस्कार आप देख रहे हैं दा सुगम जी हां पेस हैं राजस्तान की आज की टौप एड़ी रेट दस बड़ी खबरें आपको दादे कि राज़े में हर 60 सेम्पल पॉजिटिव आ रहा है दो सा जालोर संकरमन दर अच्छी है बासवड़ा सिदोड़ गड़ में खराब है राजस्तान में हर सेवा सेम्पल है वो कोरोना पॉजिटिव रहा है परदेश में सनिवार को कोरोना की 10,837 नई किस मिले है वहीं राजस्तान परदेश की अगली बड़ी ख़बर आपको दादे कि दो दिन के बाद कम होगी सर्दी राजस्तान में सोमार से सर्दी से रहात मिलना सुरू हो जाएगी परदेश के सभी जिलों में मोसम सुस्क रहेगा और तापमान में बढ़ उतरी होना सुरू हो जाएगी पूरवी राजस्तान में सनिवार को दिन रात सलरी सर्द हवाओं से रहात नहीं मिल पाई है इदर आप गोदादे की करूली में 2.2 सेल्सियम है वो पाराद दर्ज किया गया है और शेतोड़ गड में 1.7 वह हनुमान गड में 2.1 सेल्सियम पाराद दर्ज किया गया है कई जेलों में सर्दी का परकोप जारी है वही राजस्तान परदेश की अगली बड़ी ख़बर जुन जुनु के लाल को मिलेगा राजस्ट्रपती वीरता पदक जुन जुनु के एक बेटे को वीरता पदक से समानीत क्या जाएगा जुन जुनु के लाल अजे सिंग सीर्पियाप में उपनी रिख सके है वही राजस्तान परदेश की अगली बड़ी ख़बर मंतरी सांसत के बयान पर सियासी बवाल अफसर को लताडा कहा जूते साथने का सौक हैं तो पार्टी जौइन कर लो नहीं नौकरी शोड़ दो आजस्तान के जोदपुर जिले के सेरगड एस्टीम को सांसत और केंदरी जल सक्तिमंद्री गजिंदर सिंग सेकावत और पाली सांसत पीपी सौधरी ने भरी बैटक में जम कर फटकार लगई है दरसल गंतंतर दिवस समारों के आयोजन में सावरजनिंग मंच पर एस्टीम ने पूरो सांसत की तारिव की थी साथी मौझूदा पाली सांसत को फिल्ड में इंटीटीव बताया था इसी बयान पर सियासी बवाल हो गया दोनों नेताओं ने कलेक्टर से एस्टीम के खिलाब कारवई करने को का है पाली सांसत पीपी सौधरी ने तो यहां तक क्या दिया कि जूते साथने का इतना ही सौक है तो पाल्टी जोईन कर लो और नौकरी चोर दो गजिंदर सिंग सेकावद ने स्टीम को भटकार लगाते वे का कि आप पबलिक प्रोग्राम में खड़े होकर सांसत को पासिंग मार्क्स दे रहे हो फिर भी आप नौकरी कर रहे हो आपकी हीमत कैसे हुई सरकारे बदलती रहती हैं यह सरकार भी इससा बदल जाएगी गया है कि देश में 30 जनवरी को सही दी उसके अवसर पर विवी निस्तानों पर कारे करम करके राष्ट पिता मादमा गांधी को स्वंदा जली दी जाएगी इसको ध्यान में रखते हुए कि रविबागने नगरी सेत्रों में संडी कर पी उससा अप्त कर दिया है मगी राज़त्सकान परदेश की अगली बड़ी खबर राज़त्सका राज़त्सकाँ की समताप का बनेगा इंडोर हॉल लोगाट इस्टेडियों में करीब दो जार दर्सकों की समता वाली मल्टी परेजल इंडोर हॉल बनेगा इस पर करीब 7.50 क्रोट रुपे खर्श आएगा अगले समता में इसके टेंडर होने की समभावना है ये एक साल में बन कर तयार भी हो जाएगा और अनुसुषित जाती जन जाती के मामलों पर चर्शाय की गई है पुलीस मान रिक्सकों और पुलीस अद्यक्सों की बैटक में सुकुरवार को अजमेर धौलपूर कमिशने रादी ने इस बिन्दों पर प्रेजेंटरेशन दिया है साथी मुक्यमंद्रिया सोगयलोत ने भी निर्दिस दिया है वही राजस्तान पर देश के अगली बड़ी ख़बर की बात करें लेकिन उसे पहले आपको दादे कि अगर आप 10 सुकम पर पहली बार विजिट कर रहे हैं आपको राजस्तान की बड़ी ख़बरें 10 सुकम की माधिम से मिलती रहें बड़ी ख़बरें आट्वी बोर्ट परिक्सा को लेकर आपको दादे कि 10.50 लाग इस्टुडेंट्स ने किया आविदन 20 परसेंट अभी तक बाकी है 62 बोर्ट परिक्सा में इस साल राजिय के 62 बोर्ट के करीब 13.50 लाग इस्टुडेंट्स सामेल होंगे आट्वी बोर्ट परिक्सा के ओनलाइन आविदन में अब सिरफ दो दिन का समय सेसरा है सनिवार तक लगबग 10.50 लाग इस्टुडेंट्स प्रारंबिक शिक्सा पूर्णता प्रमान पत्र परिक्सा यानि आट्वी बोर्ट के लिए आउनलाइन आविदन कच्छुके है अभी भी 20 परसेंट यानि लगबग 3 लाग इस्टुडेंट्स आविदन से बंचीत है ने होंगे 45 रुपे रोडवेज से नीज सुलक और यास्ती पास के जरिये सफर करने वाले यात्रियों के अब पास बनवाने के लिए रोडवेज डीपो जाने की जरूरत नहीं है आविदक अब घर से ओनलाइन अप्लाई कर सकते हैं अगर आविदक 75 रुपे अत्रिक देगा तो पास तयार होने के बाद उनकी डाक के जरिये घर पहुचाएगा रोडवेज ने इसको लेकर परक्रिया भी शुरू कर दी है इससे जिल्ले के 15,000 से ज़्यादा यात्रियों को बड़ा फाइदा मिलेगा वहें राजस्तान परतेश की अगली बड़ी ख़बर इसकोल खोलने की एसो भी जारी इसकोल बले ही खुल गए लेकिन ऑनलाइन पड़ाई जारी रखेंगे सरकारी और प्राइविटी स्कोल इसकोल के लिए नहीं बना सकेंगे दबाओ एक फरवरी से सुरू हो रहे दसवी से बारवी तदा 10 फरवरी से 60 से 9 तक की सकोल के लिए शिक्सा विभाग ने एक बार फिर आशो भी जारी कर दी है विभाग ने साब तोर पर काया है कि कोई भी सरकारी या प्राइविटी स्कोल है इस्टुडेंट्स को इन तारीकों के बाद भी स्कूल आने के लिए बाद दिन नहीं कर सकेंगे। रीड पर करने सरकार की जमकर भजिट कर रही है। ये थी राजस्तान के आज की टॉप एर्दी रेड़स पड़ी खबरें मिलते हैं।